Good morning children. Today we will do verb from English grammar. As you can see that people are doing something like hugging, swimming, clicking, pushing. तो बच्चों, जो ये लोग हैं ये कुछ ना कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं और इनकी एक्टिविटी बताने वाले वर्ड्स को वर्ब कहते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाना चाहूँगी। जैसे राम इज स्लीपिंग, तो इसमें जो भी मैंने बोला है स्लीपिंग, तो इसमें जो स्लीपिंग वर्ड है ये राम की एक्टिविटी बता रहा है कि राम सो रहा है, इसलिए स्लीपिंग क्या हुई, वर्ब। तो आज हम वर्ब की ही एक्सरसाइज करते हैं। Words that tell us what people or animals do are doing words. जो वर्ड ये बताए कि कोई आदमी या जानवर क्या कर रहा है, उन्हें डूइंग वर्ड्स कहते हैं। Doing words are called verbs. और जो डूइंग वर्ब्स हैं वो, अ, डूइंग वर्ड्स हैं वो वर्ब होती हैं। Example, Peter walks to school, Ram is playing etcetera. Dear children, अब हम वर्ब से रिलेटेड एक्सरसाइज कर रहे हैं। Tick the correct verb. Number 1, the bird hops in the park. जो चिड़िया हैं वो पार्क में कूदती हैं। इस यहाँ पर जो ये हॉप्स है ये जो है वर्ब है। तो हम जो टिक द करेक्ट जो हमारा क्वेश्चन है, पहले इस सेंटेंस के लिए हमने ऑप्शन रखे हैं, option A hops, option B park. तो हमने जो टिक करना है वो करेक्ट वर्ब पे करना है, तो ऑप्शन ए हॉप्स, ठीक है, ये वर्ब है, इसमें हम टिक करेंगे। Number 2, the wind blows the leaves. हवा पत्तियों को उड़ाती है। इस सेंटेंस में जो है ब्लोज, ये वर्ब है। ऑप्शन में भी हम जो है ऑप्शन देखते हैं क्योंकि हमें तो टिक करना है। Option A blows, option B wind. तो हम किस पे टिक करेंगे, ब्लोज पर, ओके, क्योंकि हमें वर्ब पर टिक करना है। Number 3 is the pup plays in the mud. Pup मिट्टी में खेलते हैं, तो जो प्लेज है इसमें वर्ब है। हमारे पास option A plays, option B mud. तो हमें टिक द करेक्ट करना है ना वर्ब पे, तो हम ऑप्शन ए प्लेज पर टिक करेंगे। Okay. Number 4, Ami paints a picture.
अम्मी पिक्चर को पेंट करती है। तो इसमें जो है हमारा वर्ब है paints. Option A paints, option B picture. और हमें टिक करना है वर्ब पे, तो हम किस पे टिक करेंगे? Option A paints. Okay, number five, the kitten chases the moon. बिल्ली का बच्चा मून के पीछे भागता है। तो इसमें जो है वर्ब, हम जो सेलेक्ट करेंगे वर्ब वो है चेजेस। ऑप्शन है हमारे पास option A kitten, B chases. हमें टिक करना है वर्ब पे। अभी हमने यहाँ पे देखा था कि चेजेस जो है वर्ब है, तो हम ऑप्शन बी चेजेस पर टिक करेंगे। Okay dear children, you have to write this work in your copy and learn it.